हाई गाईज वेलकम बैक टो माई चैनल और आज हम आपको लेकर चलते हैं एक मॉल में वैसे तो मॉल हर किसी को जाना बहुत ही पसंद है क्या कि शॉपिंग किसे नहीं पसंद है खासकर गल्स को तो शॉपिंग करना बहुत ही पसंद होता है और अक्सर हो मॉल में जाना पसंद करती है तो चल्पिए आज हम मॉल घूम कर आते हैं वैसे मॉल में जरूरी नहीं कि आप सिर्फ शॉपिंग करने के लिए जाएं वहां पर बहुत जारे फूड कोट्स होते हैं आप वहाँ पर मस्द खापी सकते हैं, इंज्वाय कर सकते हैं, थेटर भी होते हैं, मूवी देख सकते हैं वहाँ पर, तो इस तरह वहाँ पर आप सिर्फ शॉपिंग ही नहीं, बल्कि आप इंज्वाय भी कर सकते हैं, तो आज हम इस वक्त विजिट कर रहे हैं, आज सिटी उसमें से 194 जो होंगे वो शोरूम होंगे शॉपर्स जो शॉपिंग स्टोर होते हैं वो होंगे और कम से कम 66 फूड आउटलेट्स होंगे यहां पर और 10 इंटर्टेन्मेंट एरियाज हैं यहां पर तो इस तरह से यह जो मॉल है काफी बड़ा और काफी अच्छा मॉल है यहां पर बहुत कुछ है देखने के लिए अब शॉपिंग तो बस आप किसी भी मॉल में शॉपिंग तो वैसे भी आप कर सकते हैं हर जगे कॉस्ट भी लगग से एक्चुली मेरा सेंट्रल लाइन में व अच्छा मॉल है और वहां पर एक छीज और है इस मॉल में आपको स्नो वर्ड मिलेगा मतलब आप अंदर जाकर जैसे आप सुन अगर अप गई हो कभी तो आप समय सकते कि स्नो वर्ड में क्या होता है मस्त वहां पर आप इंज्वार कर सकते हैं आइस होती है ठंडा रहता है मतलब पूरा क्लाइमेट कूल होता है वहां का तो आप अंदर जाकर सकते हैं भाई दवे मैंने सिर्फ सुना है मैं अंदर नहीं गई थी क्योंकि काफी लेट हो रहा था मुझे तो मैं अंदर नहीं जा पाई थी बस मुझे लग रहा था कि मैं कितनी जल्दी आपको कैसे मैं वीडियो बनाती रही ताकि मैं आप लोगों को कुछ तो जालग दिखा सकूं आर्ट सीटी मॉल की तो यह हमने विजिट किया आज आर्ट सीटी मॉल काफी खुबसूरत मॉल है आप कभी जाकर इंज्वा कर सकते हैं शॉपिंग नहीं तो आप खाकर तो कुछ आही सकते तो चलिए आप देखिए इंज्वा की जा सिटी मॉल मुझे बताइए कि आप लोगों को यह मॉल कैसा लगा आप लोगों के घर के नजदीक में जो मॉल है उससे अच्छा है वह ऐसा ही है तो आप मुझे बताएं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हम फिर से मिलते हैं ऐसे कि नियू वीडियो में तब तक के लिए बाइए हुआ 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 है